howrah bridge का असली रहस्य। दोस्तों, वैसे तो हमारे भारत में आपको एक से बढ़कर एक आर्किटेक्चर से जुड़ी हुई चीजें मिल जाएंगी, लेकिन जब बात ब्रिज की आती है तो एक ब्रिज सभी की जुबान पर रहता है और वो है कोलकाता में मौजूद हावड़ा ब्रिज, जिसे अंग्रेजों ने बनवाया था। इस ब्रिज को देखने मात्र के लिए ही दुनिया के अलग-अलग कोनों से लोग आते हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि यह ब्रिज जितना ही ज्यादा मशहूर है उतना ही रहस्यमयी भी। इसके रहस्य बहुत ही ज्यादा पुराने हैं। इस ब्रिज को बने लगभग 80 साल हो रहे हैं और इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि पूरा ब्रिज नदी के दोनों किनारों पर बने 280 फीट ऊंचे पायों पर टिका हुआ है, इसलिए यह ब्रिज इतना ज्यादा नायाब समझा जाता है। लेकिन अभी तो इस ब्रिज से जुड़े रहस्य सुनने बाकी हैं, क्योंकि जब आपको ब्रिज के उद्घाटन से लेकर इसके बनने तक की पूरी सच्चाई पता चलेगी तो आप हैरत में पड़ जाएंगे। बस मेरे यानी कि अपने दोस्त fact mantra के साथ वीडियो में इसी तरह बने रहें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, बंगाल के कोलकाता में मौजूद हावड़ा ब्रिज नदी के किनारों पर बने दो पायों पर टिका है और इसके दोनों पायों के बीच की दूरी 1500 फीट है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि इस लंबे चौड़े ब्रिज के नीचे एक भी खंबा नहीं है और यह ब्रिज बिना खंभों के टिका हुआ है। और इस ब्रिज पर से रोजाना लगभग 1 लाख से भी अधिक वाहन गुजरते हैं। ऊपर से इस पर बैठने वाले पक्षियों और पान मसालों का थूक लोगों की वजह से ये ब्रिज दिन पर दिन कमजोर भी होता जा रहा है। दोस्तों, कोलकाता और हावड़ा के बीच बने हुगली नदी पर बना ये ब्रिज अंग्रेजों द्वारा बनाया गया था, क्योंकि पहले हुगली नदी पर कोई भी ब्रिज नहीं हुआ करता था। लेकिन फिर 19वीं शताब्दी में ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट ने लोगों के आने जाने के लिए इस ब्रिज का निर्माण कराया, क्योंकि साल 1874 में इस नदी के ऊपर 22 लाख रुपए लगाकर पीपे का पुल तैयार किया गया था, जिसकी लंबाई 1828 फीट और चौड़ाई 62 फीट हुआ करती थी। लेकिन वर्तमान समय में ब्रिज कितने मजबूत हुआ करते थे, ये ब्रिज उतना ज्यादा मजबूत नहीं था जो ज्यादा लोगों का भार उठा सके। यही वजह है कि करीब 19वीं सदी की शुरुआत हुई तो तकरीबन साल 1906 में हावड़ा स्टेशन शुरू हुआ, जिसकी वजह से लोगों की आवाजाही और भी ज्यादा बढ़ गई। और इन्हीं सारी चीजों को देखते हुए इस ब्रिज को बनाने का निर्णय लिया गया, जिसके बनाने का काम साल 1936 में शुरू हुआ और साल 1942 में इसका कंस्ट्रक्शन खत्म हो चुका था। पर साल 1943 को 3 फरवरी की तारीख में इस ब्रिज को लोगों की आवाजाही के लिए शुरू कर दिया गया। उस वक्त विश्व युद्ध के दौरान मरने वालों को सोचकर ब्रिज का उद्घाटन नहीं किया गया और इसे बिना उद्घाटन के ही शुरू कर दिया गया। लेकिन इस ब्रिज की सबसे खास बात यह है कि हावड़ा ब्रिज को 2 दिन में 2 बार 12 बजे के समय बंद किया जाता है, जिसका सबसे बड़ा कारण यह है कि जिस इंजीनियर ने इस ब्रिज को बनाया था उन्होंने यह बताया था कि अगर भविष्य में कभी भी हावड़ा ब्रिज टूटेगा तो वो 12 बजे के टाइम पर ही टूटेगा। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि दिन के 12 बजे टूटेगा या फिर रात के 12 बजे। यही वजह है कि दोनों समय 12 बजे इसे बंद कर दिया जाता है। दोस्तों, जब उन्नीस सौ बानवे में न्यू हावड़ा ब्रिज कमीशन शुरू किया गया तो अंग्रेजों का ब्रिज बनाने वाले इंजीनियर से बस इतना कहना था कि ब्रिज में ज्यादा खंभे नहीं होने चाहिए ताकि आने जाने वाले जहाज को कोई तकलीफ ना हो, क्योंकि हुगली नदी से कई सारे जहाज पास होते हैं और अगर ब्रिज के नीचे पिलर होंगे तो उन्हें जाने में दिक्कत हो जाएगी। ऐसे में अंग्रेजों की इस डिमांड को देखकर इंजीनियर काफी डरे हुए थे, क्योंकि बिना खंभों के इस ब्रिज को बनाना आसान नहीं था। ब्रिज को बनाने के लिए केवल चार खंभे लगने की बात कही गई थी और ये सभी खंभे ब्रिज के दोनों किनारों पर लगने की बात कही गई थी। यही वजह है कि हावड़ा ब्रिज नदी के किनारों पर बने 280 फीट ऊंचे खंभों पर टिका हुआ है, लेकिन फिर भी ये सालों से मजबूती के साथ खड़ा है, क्योंकि जब इसे बनाया गया था तो उसकी मजबूती का पूरा ख्याल रखा गया था, जहां छब्बीस दशमलव पांच हजार टन स्टील का इस्तेमाल हुआ था और तेईस दशमलव पांच हजार टन स्टील तो अकेले टाटा स्टील कंपनी द्वारा सप्लाई किया गया था। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस ब्रिज को बनाने के लिए नट बोल्ट की जगह धातुओं से बने कीलों का इस्तेमाल किया गया है। जब हावड़ा ब्रिज बनकर तैयार हुआ तो सिर्फ उसे देखने मात्र के लिए ही लोग देश विदेश से कोलकाता आया करते थे। वैसे तो हर कोई इस ब्रिज को हावड़ा ब्रिज के नाम से जानता है, लेकिन इसका असली नाम रविंद्र सेतु ब्रिज है। वैसे हावड़ा ब्रिज से जुड़ा एक रोचक तथ्य लोगों के बीच काफी ज्यादा फेमस है, वो ये कि इस ब्रिज पर एक चाबी भी है जो अंग्रेजों के पास मौजूद है, लेकिन अंग्रेज ने अभी तक इस चाबी को भारत को नहीं दिया है। इस चाबी को लेकर कुछ बातें कही जाती है, जैसे कि बड़े-बड़े जहाजों के आने के लिए इस चाबी की मदद से ब्रिज को बीच से खोला जा सकता है ताकि बड़े जहाज आराम से नदी पार कर सकें, लेकिन आज तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है और न ही इस ब्रिज की बनावट को देखकर ऐसा लगता है कि इसे बीच से खोलना संभव है। यही वजह है कि चाबी वाली बात में कितनी सच्चाई है ये कोई नहीं जानता। लेकिन अगर वर्तमान समय में हावड़ा ब्रिज की बात करी जाए तो आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि स्टील से बना ये ब्रिज अब खतरे में है। इंजीनियर्स का कहना है कि इसके खंबे अब जंग लगने लगे हैं। लाखों लोग और उनके वाहनों को संभालने वाला यह ब्रिज अब खतरे में है। इसका सबसे बड़ा कारण कोलकाता के लोग हैं, जिन्हें पान खाने का कुछ ज्यादा ही शौक है। ऐसे में लोग इस ब्रिज पर पान खाकर थूक देते हैं और फिर निकल जाते हैं, जिसकी वजह से यह ब्रिज न केवल गंदा बल्कि धीरे-धीरे कमजोर भी होता जा रहा है और इस पर जंग लगता जा रहा है। यहाँ तक कि इंजीनियर्स ये भी कह रहे हैं कि जिन खंभों पर ब्रिज टिका है उसका साइज कम हो गया है। और इन सारी चीजों को देखकर आप ये समझ सकते हैं कि अगर लोगों ने ब्रिज पर गंदगी करना बंद नहीं किया तो आने वाले समय में ये ब्रिज पूरी तरह से नष्ट हो जाएगा। ऊपर से साल 2005 की एक घटना ने इस ब्रिज को काफी नुकसान पहुंचाया, जहां एक कार्गो शिप इस ब्रिज के नीचे से गुजर रहा था, जिसके कारण शिप वहां पर फंस गया और जहाज को निकालने में ब्रिज को काफी ज्यादा नुकसान पहुंचा। और पक्षी भी इस ब्रिज पर गंदगी फैलाने से पीछे नहीं हटते, जिसके कारण बंगाल सरकार को ब्रिज की सफाई के लिए हर साल 5 लाख रुपए खर्च करने पड़ते हैं। लेकिन फिर भी ये ब्रिज धीरे-धीरे खत्म होने की कगार पर आता जा रहा है।
वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है, भारत के इस ऐतिहासिक ब्रिज को इस तरह से खत्म कर देना सही है? आपका जवाब कमेंट में जरूर दीजिए। इस तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।